हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और आपका इस चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूँगा गोभी अपने छत पे कैसे लगाएँ। दोस्तों, मैंने कुछ प्लांट गोभी के छत पे लगाए हैं और ये मैं बताने वाला हूँ, इसकी फुल डिस्क्रिप्शन बताने वाला हूँ कि घर पे गोभी कैसे लगाएँ। मैंने काफ़ी केयर किया और सामने देख पा रहे कुछ गोभी के प्लांट मैं है, लगाए हुए हैं और इसमें गोभी आ चुके हैं और कभी तो थोड़े छोटे हैं, लेकिन फिर भी मैं हार्वेस्ट आज करने वाला हूँ और काफ़ी हेल्दी, देखने में भी काफ़ी हेल्दी है और खाने में तो डिलीशियस होते ही हैं और ये मौसम ही गोभी का है। तो दोस्तों, अभी अपने यूज़ के लिए घर पे गोभी लगाएँ। दोस्तों, आज इसको मैं इसको एक्चुअली मार्केट से लाया था। दोस्तों, ये तैयार पौधा ही मैंने मार्केट से लाया था। वैसे तो आप दोस्तों इसके बीज से भी उगा सकते हैं, आ, लेकिन मैंने तैयार पौधा ही लाया था। और ये इसको विंटर सीज़न में ही लगा सकते हैं और इसका जो सही समय है अक्टूबर महीने है, उसी महीने में ये गोभी के बीज से तैयार किया जाता है, गोभी तैयार किया जाता है। तो आप भी लगाएं और इसका जो विंटर विंटर सीज़न में ही ये गोभी लगते हैं, तो आप भी अपने घर पे लगा सकते हैं और काफ़ी हेल्थ, काफ़ी ये डिलीशियस होते हैं खाने में भी। तो सबसे पहले हम दोस्तों बात करें इसकी बैक चेन, मतलब इसकी जो हम लोग पॉट की, जो हम लोग ग्रोइंग बैग लेते हैं इसकी चैन की, तो दोस्तों कम से कम 12 इंच का ले। मैंने आ, मैंने भी लिया हूँ और कुछ मैं छोटे भी, छोटा पॉट भी लिया हूँ। तो एक्चुअली साइज पॉट पे भी डिपेंड करते हैं कि आप कितने बड़े gamle में या कितने बड़े पॉट में आप इसको उगा रहे हैं। तो दोस्तों कम से कम बारह बाय बारह का पॉट लें, क्योंकि इसकी साइज पॉट पे भी डिपेंड करते हैं। और दोस्तों ऐसे तो जो गो, गोभी की जो रूट्स है वो ज़्यादा अंदर तक जाती नहीं है। इसके बाद हम बात करें इसकी जो सनलाइट की, दोस्तों इसको सनलाइट पसंद है और कम इसको फुल सनलाइट में ही रखें, कम से कम पाँच से छः घंटे इसको सनलाइट दें। और इसके बाद हम वाटर की बात करें दोस्तों, तो इसमें आप अल्टरनेटिव बात करें, क्योंकि ये विन, विंटर सीज़न है और इसमें उतनी पानी की आवश्यकता होती नहीं। कोशिश करें जब ड्राई भी हो जाए उसकी सरफेस, उसके बाद ही पानी डालें। तो इसके तो आप डाल सकते हैं पानी, अल्टरनेटिव डालें, कोशिश करें। जब गोभी की प्लांट लगाते हैं तो एक्चुअली इसकी सरफेस थोड़ी थोड़ी सूख जाती है, तो आप कोशिश करें कि इसकी बार बार गुड़ाई करते रहें, क्योंकि गुड़ाई करने से भी इसकी जो ग्रोथ है वो अच्छी रहेगी और प्लांट आपकी हेल्दी रहे। और इसके बाद हम खाद की बात करें, जो मैं जो मैंने जो सॉइल कंपोजिशन लिया है वो वर्मी कंपोस्ट, गोबर और मिट्टी मिला के मैंने डाला था। और आप देख पा रहे हैं कि इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी है और काफ़ी हेल्दी प्लांट है। तो आप भी जब भी लें तो कम से कम गोबर और वर्मी कंपोस्ट डालें। उसे इसकी आ, प्लांट को ज़्यादा खाद की आवश्यकता नहीं होती, उतनी फर्टिलाइज़र की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन बीच में कम से कम एक बार आप वर्मी कंपोस्ट ज़रूर दें। मैंने इसमें जैविक खाद ही डाला है, रासायनिक खाद का उपयोग मैंने किया नहीं, क्योंकि घर के यूज़ के लिए मैं इसके उगाता हूँ तो रासायनिक में डालता नहीं उसमें। मैंने कोई भी प्लांट मेरे जो है वो मैं खाने के यूज़ के लिए लगाता हूँ तो उसमें मैं रासायनिक खाद में डालता हूँ। नहीं तो दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूँ, घर पे जब भी लगाएँ तो जैविक खाद ही डालें इसमें। तो आप कम से कम एक बार ही इसमें वर्मी कंपोस्ट दें तो उसे इसकी जो हेल्थ है बनी रहेगी। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट मैं आपसे करूँगा कि जब भी घर पे टेरिस गार्डनिंग करें तो कम से कम थोड़ी सी चा, चावल और पानी ज़रूर छत पे रखें, ताकि आपके घर पे कोई चिड़िया आए तो भूखा ना जाए। तो दोस्तों इस बात का ख्याल रखें। और दोस्तों ये वीडियो मेरा कैसा लगा, इस संबंध में कोई अधिक जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, thank you.